हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, उनके इमोशंस क्या हैं, फीलिंग्स क्या हैं और वो आज रात आपसे क्या कहना चाहते हैं। रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहेगा और ये रीडिंग हम candle wax reading करेंगे, साथ ही साथ हम इसमें tarot रीडिंग को भी इंक्लूड करेंगे। पहले हम candle wax reading करेंगे जिससे आपके और आपके पार्टनर की फीलिंग्स को जानने की कोशिश करेंगे। अभी फ़िलहाल आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं आपके बारे में, ये हम देखने की कोशिश करने वाले हैं। सो, ये रीडिंग उनके लिए होगी जो लोग कांटेक्ट में हैं या जो लोग नो कांटेक्ट में हैं या आप अपने क्रश के लिए देखना चाहते हो, ये सारे साइन के लिए होगा। और ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी और कलेक्टिव होगी और timeless रीडिंग होगी, ठीक है। आप जब भी इस रीडिंग को देखेंगे उस समय के लिए आपकी ये रीडिंग होगी। तो चलिए देखते हैं आपकी एनर्जी से क्या कुछ निकल के आता है। आप जो है अपने पार्टनर के ऊपर फर्स्ट में मैनिफेस्टेशन करेंगे। आप अपने पार्टनर को जिनके लिए भी आप देखना चाहते हैं उनको सबसे पहले अपने दिल में, दिमाग में लेकर के आना है, उनका नाम लेना है और उसके बाद से आपको ये रीडिंग देखनी है। तो सब कुछ मैंने एनर्जाइज कर दिया है, मेडिटेशन किया था मैंने। सो, उस दौरान से ये कैंडल जो है मैंने यूज़ किया हुआ है और इसी कैंडल का मैं यूज़ करने वाली हूँ आज की अपनी इस रीडिंग में, जिससे हमारी रीडिंग काफ़ी ज़्यादा क्लियर होगी, काफ़ी क्लियर वे में हमारी आज की रीडिंग रहेगी, ठीक है, क्योंकि सब कुछ सब कुछ यहाँ पे मेडिटेशन के थ्रू ही किया जा रहा है। सो, एक बार आप भी मेडिटेशन ज़रूर कर लीजिए। आप अपने पार्टनर को आंखें बंद करके याद कीजिए और उसके बाद ये रीडिंग को देखिए। चलिए कैंडल को लाइट कर लेते हैं। ओके, सो आई होप आप सबने अपने पार्टनर को या आपको जिनके बारे में भी जानना है उनका ध्यान आप लोगों ने कर लिया होगा। सो, एक बार इस लाइट के ऊपर भी फोकस कर लीजिए आप, मैं नज़दीक कर देती हूँ। इस लाइट के ऊपर फोकस कीजिए आप। सो आई होप आप सबने फोकस कर लिया होगा। चलिए अब हम करते हैं रीडिंग को स्टार्ट।
आपके पार्टनर काफ़ी गहरे गहरे जज्बातों को लेकर के यहाँ पे आज की रात बैठे हुए हैं। कहीं ये पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे अपने दिल के इमोशंस कहना चाहते हैं, क्योंकि इनके दिल में, इनके मन में हज़ार बातें हैं, हज़ार इमोशंस हैं, जो कि ये पर्सन आपसे मिलकर, आपसे बात करके बताना चाहते हैं। ये पर्सन कभी आपसे जुदा नहीं होना चाहते हैं, कभी भी नहीं। इनके मन में हज़ार जो बातें हैं ना, वो सारी की सारी बातें कहनी है और, और हल्के में बातें नहीं करनी है, फेंकना नहीं है आपके पार्टनर को, झूठ नहीं बोलना है। जितनी भी बातें हैं काफ़ी क्लैरिटी के साथ इनको बतानी है। मुझे यहाँ पे सी लेटर क्लियरली दिखाई दे रहा है, अगर आप देखें तो सी लेटर काफ़ी क्लियर दिखाई दे रहा है। आपके पार्टनर आपसे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो सकते हैं या आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी हो सकता है। ऐसा मुझे फील होता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी टाइम हो गया दिल से दिल से बातें करते हुए। ऐसा दिख रहा है कि दोनों में दिल से दिल तक की बातें हुई ही नहीं हुई हैं। ऐसा लगता है कि बातें तो बहुत करनी है, एनर्जी तो बहुत अच्छी है, लेकिन वो बातें हो कैसे? कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आप दोनों के बीच में दरार आ ही जाता है। बातें तो दोनों को करनी है, दोनों को बातें करनी है, एकदम बहुत ज़्यादा बातें करनी है, लेकिन वो बातें मिलने के बाद होंगी, फ़ोन पे बातें नहीं हो पाएंगी। मुझे यहाँ पे हार्ट शेप भी दिखाई दे रहा है, अगर आप देखें तो यहाँ पे हार्ट शेप भी दिखाई दे रहा है और ओम का निशान बनता हुआ दिख रहा है। हो सकता है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं या आपके पार्टनर ऐसे हैं जो भोलेनाथ के भक्त होंगे और भोलेनाथ से प्रार्थना करते होंगे। सो ये एनर्जी भी क्लियरली दिखाई दे रही है। ऐसा दिख रहा है कि अपने मन को काफ़ी ज़्यादा शांत, अपने मन को काफ़ी ज़्यादा पीसफुल फील करना चाहते हैं आपके पार्टनर। आपके पार्टनर की एनर्जी बताती है जैसे कि आप में ही दिन और आप में ही रात आपके पार्टनर को देखनी है। आपसे ही इनका दिन ढले, आपसे ही इनकी रात, ऐसा मुझे दिख रहा है। आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा टाइम आपसे दूर नहीं रह सकते हैं। ये पर्सन की फीलिंग्स काफ़ी क्लियर हैं कि ये पर्सन को जो है ना आपसे ज़्यादा टाइम दूर नहीं रहना है। आपसे ये पर्सन दूर कैसे रह सकते हैं? ऐसा लगता है जैसे कि ये पर्सन जब भी दूर जाते हैं इनको बेचैनी होने लगती है, इनके अंदर वो बेताबी आने लगती है कि अरे यार मुझे करना है, आगे बढ़ना है, चीज़ों को करना है, रिलेशनशिप सही करना है, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, मुझे ऐसा करना है, मुझे वैसा करना है।
आपका मन, आपके पार्टनर का मन काफ़ी दुविधा में है। क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, क्या ये सही है, क्या ये गलत है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। आपके और आपके पार्टनर के बीच बहुत गैपिंग दिखाई दे रही है। ऐसा लगता है जैसे कि बातें भी होती हैं तो उतनी खुल के बातें नहीं कर पाते हो आप। अपने मन की बातें आप अपने मन में रख जाते हो। आप ये सोचते हो कि ये पर्सन से जब आप मिलोगे ना तो ढेर सारी बातें करोगे, और जब मिलती हो तो वो सारी बातें नहीं हो पाती हैं। आपके मन में जो है ना अपने पार्टनर के लिए हाई एनर्जी है, यानी कि पैशन काफ़ी ज़्यादा है आपके अंदर। आपने अपने मन में जो है ना बातें गढ़ रखी हैं, बहुत सारा इकट्ठा करके रखा है आपने भी बातें। आप अपने पार्टनर से ही वो बातें कहोगे, आप किसी और से वो बातें नहीं कहने वाले हो, क्योंकि ऐसा लग रहा है, देख रहे हो कितना दूसरे के नाम पे क्या हो रहा है, एकदम धीरे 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 है ना कैंडल की वैक्स गिर रही है। यहाँ पे दिख रहा है कि आप किसी दूसरे से शेयर करने में जो है ना इंटरेस्टेड नहीं हो। आपके मन में जो बातें हैं वो आप अपने पार्टनर के सामने ही बताना चाहते हो और उनसे ही बताना चाहते हो, क्योंकि शायद वही समझ सकते हैं आपके मन में जो उलझन है, आपके मन में जो बातें हैं वही समझ सकते हैं, बाकी कोई दूसरा नहीं समझ सकता है। ये आपको पता है, ये आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि आपके मन की उलझन को दूर कोई कर सकता है तो वही दूर कर सकते हैं। मुझे ऐसी भी फीलिंग्स आ रही हैं जैसे कि आपके पार्टनर जो हैं, आपके पार्टनर का दिखता है जैसे कि कभी-कभार ये जो पर्सन है आपके किसी दोस्त से ये पर्सन पूछते हैं कि आप कैसे हो, क्योंकि इनको काफ़ी याद आती है। आपके पार्टनर की फीलिंग्स में मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लियर दिख रहा है कि यस यस काफ़ी अंदर से जो है ना आपके पार्टनर बेचैन से हो जाते हैं। देख रहे हो इनकी एनर्जी में काफ़ी बेचैन से हो जाते हैं। और ये जो पर्सन है बेचैनी को अपने शांत करने का तरीका बस यही जानते हैं कि आपके बारे में कुछ पता चल जाए, आपके बारे में कुछ पता चल जाए, या कहे तो आपको लेकर के जो इनके दिल में जो सवाल उठ रहे हैं उसके सवालों के जवाब कुछ ना कुछ मिले, हिंट में भी मिले, लेकिन इनको मिलना चाहिए। मुझे ऐसा फील होता है कि आपके पार्टनर काफ़ी कान के कच्चे इंसान हैं, काफ़ी कान के कच्चे हैं ये पर्सन। इनका कान का कच्चापन नहीं जाता है। आप कितना भी समझाने की कोशिश करते हो, आप कितना भी बताने की कोशिश करते हो, लेकिन ये पर्सन किसी और की बातों में आ ही जाते हैं।
ये पर्सन का मन काफ़ी ज़्यादा चंचल है। कई बार तो ये पर्सन गुस्से में आकर के आपको ब्लॉक कर देते हैं दो दिन के लिए, लेकिन फिर ये पर्सन खुद ब खुद ये पर्सन ओपन भी कर देते हैं और वेट करते रहते हैं कि आप इनको मैसेज करोगे, आप इनको कॉल करोगे, आपसे इनकी कोई बात होगी, कुछ तो बात होगी जिससे आप दोनों एक दूसरे को कनेक्ट कर पाएंगे। कुछ तो ऐसी बातें होंगी जिससे आप और ये दोनों एक दूसरे के करीब आ पाएंगे। मुझे ऐसा फील होता है कि जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी हो रहा था या जो भी हुआ था ये अनएक्सपेक्टेड है। अपनी गलती को आपके पार्टनर मानते नहीं हैं, ये भी इनकी गलती है। ये पर्सन अपनी गलती को कभी नहीं मानते हैं। ये पर्सन, आपको पता है कि आपको देख करके ये पर्सन को जो है ना ऐसा लगता है कि मैं उसके सामने कैसे मतलब माफ़ी मांगूं। एक बार माफ़ी मांग लूँगा तो उसकी एक्सपेक्टेशंस और बढ़ जाएंगी कि मैं गलती करूँ ना करूँ, लेकिन मुझे ही माफ़ी मांगनी पड़ेगी, तो मैं वो माफ़ी नहीं मांगने वाला या नहीं मांगने वाली। आपके पार्टनर के बाल मीडियम साइज़ के हो सकते हैं या आपके हो सकते हैं। मुझे यहाँ पे एक ऐसा फेस दिखाई दे रहा है जो कि काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत। रेड कलर की टी शर्ट मुझे नज़र आ रही है, रेड कलर की टी शर्ट, रेड कलर की नेल पॉलिश। आज शाम को किसी ने शॉपिंग किया है, आज शाम को किसी ने शॉपिंग किया है और उस शॉपिंग के दौरान आपके पार्टनर को आपके बारे में कुछ पता चला है, जैसे कि आप कहाँ गए थे, किस मॉल में गए थे, किसके साथ गए थे, ये चीज़ें भी मुझे नज़र आ रही हैं। ऐसा लगता है जैसे कि आपके पार्टनर ने जैसे कि आपके ऊपर पूरा अपना नज़र जो है ना बना के रखा था, अपना पूरा का पूरा नज़र जो है ना आप पे बना के रखा था कि अरे तुम कहाँ जाओगी या कहाँ जाओगे, मुझसे बच के, मुझसे बिछड़ कर, मुझसे दूर जा कर के, तुम्हें मैं चैन से रहने नहीं दूंगा। आपके पार्टनर जो है ना बदले की आग में भी काफ़ी रहते हैं, यानी कि ये पर्सन का अगर किसी ने बुरा किया है ना, उसकी दशा ये पर्सन बिगाड़ देंगे। ऐसे हैं ये पर्सन, काफ़ी ज़्यादा खुन्नस निकालने वाले हैं ये पर्सन। गुस्सा जब आ जाता है तो इनका सातवें आसमान के ऊपर होता है और गुस्से में ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा बौखला से जाते हैं। वही आपके पार्टनर के अंदर काफ़ी जेलसी मुझे अभी दिखाई दे रही है। ऐसा लगता है जैसे कि जो भी इंसान, जो भी थर्ड पार्टी के बारे में इस पर्सन को पता चल रहा है या ये पर्सन ताक में है कि जो भी थर्ड पार्टी अगर दिख गई ना, मैं तो उसकी बैंड बजाने वाला हूँ या बजाने वाली हूँ।
क्योंकि आपके पार्टनर की इंटेंशन काफ़ी क्लियर है। ये पर्सन ओवर प्रोटेक्टिव है। ओवर प्रोटेक्टिव होना सही है, लेकिन ओवर प्रोटेक्टिव होना आपके पार्टनर की एनर्जी में दिख रहा है। आपके पार्टनर सॉरी आपके पार्टनर काफ़ी ओवर प्रोटेक्टिव हो रहे हैं। आपको चारों तरफ से घेर लेना चाहते हैं, किसी से कोई बात नहीं, किसी से कोई अट्रैक्शन नहीं, किसी से कुछ नहीं, बस जो हूँ मैं हूँ, जो करूँगा मैं करूँगा, बाकी किसी से तुम्हारा कोई रिलेशन नहीं रहेगा। ये पर्सन की एनर्जी मुझे बता रही है, ये पर्सन की चाहत है कि भाई मेरा पार्टनर तो ऐसा ही होना चाहिए कि मुझे वैल्यू करे, मेरी रिस्पेक्ट करे, मेरी बात को माने, मेरी बात को समझे, मैं जो कहूँ वो होना चाहिए ना, तब इनके लिए वो पार्टनर सही है। यानी कि आपके ऊपर एकदम कंट्रोल रखना चाहते हैं आपके पार्टनर, काफ़ी कंट्रोल रखना चाहते हैं। ये पर्सन सेक्सुअली भी काफ़ी अट्रैक्ट हो रहे हैं आपकी तरफ आज। आज की रात ये पर्सन सेक्सुअली भी काफ़ी अट्रैक्ट हो रहे हैं। देख रहे हो इनकी एनर्जी, देखो यहाँ एनर्जी देखो, ये है ना, ये बहुत हाई जा रहा है, यानी कि हाईली अट्रैक्ट है आपके पार्टनर। आपके पार्टनर को कुछ पुराने पल भी याद आ रहे हैं जो कि फिज़िकल होते टाइम आपके पार्टनर ने एहसास किया है। और ये पर्सन को क्लियरली दिखता है, जैसे कि इस पर्सन को जो कहते हैं ना कि इस पर्सन को उस समय कुछ भी नहीं दिखता, कुछ भी नहीं, बस आप वो, बस आप वो, बाकी दुनिया का कहीं भी कुछ भी हो उससे कोई मतलब नहीं है। आपके पार्टनर आप में ही जीने लगे हैं, आपको ही जीते हैं। ये पर्सन को ऐसा लगता है जैसे कि ये जो पर्सन है ना, आपके साथ रहकर आपको कभी भी ये पर्सन भुला नहीं सकते हैं, कभी भी ये पर्सन आपको जुदा नहीं कर सकते हैं अपने आप से, अपनी फीलिंग से, अपने इमोशन से, अपने थॉट से। जो भी सपने देखे हैं उन सपनों को पूरा करना आपके पर्सन की फर्स्ट प्रायोरिटी यहाँ पे दिखाई दे रही है। मुझे अभी कुछ लोग जो है ना कंघी करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जैसे जैसे अपने बाल को बना रहे हैं आप, आप अपने बालों में हाथ डाल रहे हो, ऐसा मुझे फील हो रहा है, जैसे कि बालों को बनाने की कोशिश या संवारने की कोशिश कुछ लोग अभी कर रहे हैं। यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को आपकी अदाएं, आपके बाल, स्पेशली बाल की मैं बात करूं, आपके पर्सन को आपके बाल काफ़ी अच्छे लगते हैं। और मैं देख पा रही हूँ कि आपके होठों की मुस्कान, ये जो होठों की मुस्कान है ना आपकी, काफ़ी कातिलाना है। यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर को काफ़ी पसंद है आपके होठों की मुस्कान।
आपका मुस्कुराना आपके पार्टनर के लिए एक अलग सी एनर्जी को क्रिएट करता है। देख रहे हो यहाँ पे, है ना, मुस्कुराने की चाहत, आपको मुस्कुराता देखता हुआ ये पर्सन काफ़ी खुश होता है। ये पर्सन आपको जानबूझकर रुलाना नहीं चाहते हैं। मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ कि नहीं, ये पर्सन ट्रू लव करते हैं। ये पर्सन ने ये कसम नहीं खाई है कि आपको रुलाएंगे। ये पर्सन ने ये बिल्कुल भी कसम नहीं खाई है कि आपको जो है रुलाएंगे या आपको इस तरीके से देखेंगे, बिल्कुल भी नहीं। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर तो आपके करीब आना चाहते हैं कुछ इस तरीके से जैसे कि कभी आपसे दूर गए ही ना हो, कभी आपसे दूर जाना ही ना हो, कभी भी नहीं। मुझे यहाँ पे आपकी भी फीलिंग्स काफ़ी दिखाई दे रही हैं, आपकी भी फीलिंग्स हैं। थोड़ा आज सैड सैड सा फील किया है आपने, आज थोड़ा सा उदास उदास से रहे हो आप। मुझे ऐसा फील होता है ना जैसे कि आपकी उदासी, आपकी परेशानी आपको बेचैन कर रही है, आपका मन बेचैन हो पड़ा है। ऐसा लगता है जैसे कि इस मन की दुविधा को आप रोक लो, आप अपने कंट्रोल में कर लो कि नहीं, मुझे इस तरीके से नहीं बहकना है, मुझे इस तरीके से नहीं जाना है, मुझे ऐसा कुछ नहीं करना है जिससे मेरा मन दुखी हो, मेरा मन दुखी हो और मेरा मन बेचैन हो। मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपने भी अपने आप को कंट्रोल करना सीखा है, आपने भी अपने आप को कंट्रोल करने का तरीका देखा है, आप भी अपने आप को कंट्रोल कर रहे हो और आप अपने आप को अपने आप को संतावना भी दे रहे हो कि सब कुछ सही हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा, सब कुछ सही हो जाएगा। सब कुछ नॉर्मल करने की चाहत आपके अंदर है क्योंकि हाई एनर्जी है। मुझे माँ दुर्गा का स्वरूप यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो माँ दुर्गा का जो है ना यहाँ पे कोई कोई भक्त हो सकता है क्योंकि माँ दुर्गा क्लियरली यहाँ पे विजुअलाइज हो रही हैं और मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, बहुत बड़े कुछ लोग भक्त हैं यहाँ पे, जो लोग भक्त हैं, जो लोग अभी रोज़े स्टार्ट होने वाले हैं। सो यस, ये पावन जो महीना है ये आया है और इस पावन से महीने में जो है ना मुझे बहुत सारे लोग मैनिफेस्टेशन करते हुए दिखाई दे रहे हैं या फिर दुआएं मांगते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे कि रोज़े रखने के टाइम जो दुआ मांगते हैं, जो लोग दुआ मांगते हैं या जो लोग बरकत लाते हैं अपने घर में, है ना, दुआ कबूल करने के लिए जो लोग करते हैं। सो यस, आपकी दुआ यही रहने वाली है कि आपका पार्टनर आपकी लाइफ में आ जाए। आप ईश्वर से भी प्रार्थना कर रहे हो, आपका जो भी धर्म है, आप जिस भी धर्म के हो, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि यस, आपको कनेक्ट होना है अपने पार्टनर से, और उसके लिए आप दिन रात मेहनत कर रहे हो और दिन रात मेहनत करके आपने जो आज तक किया है या आज तक जो आपने जो है सोचा है इस पर्सन के साथ अपने रिश्ते को लेकर के, जो सपने देखे हैं आपने इस पर्सन को लेकर के, उन सपनों को पूरे करने की बारी अब आ चुकी है। ऐसा फील हो रहा है आपको, ये फील हो रहा है आपको, और आपको लगता है कि इस पर्सन के साथ आपको जाना चाहिए, इस पर्सन के साथ ही आपको अपना फ्यूचर बनाना चाहिए। मुझे ऐसा फील हो रहा है, मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है, मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस, सपने तो दोनों ने देखे हैं और ये भी दिख रहा है जैसे कि आने वाले कुछ दिनों में काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार भी रहेगा, काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार करके जो है ना आप अपने पार्टनर को अपनी लाइफ में लाना चाहते हो। आप अपने पार्टनर को अपने जीवन में ला करके कहते हैं ना कि सब कुछ सब कुछ उनके साथ करना चाहते हो, जैसे कि आपके पार्टनर कभी भी आपसे जुदा ही ना हो या कभी भी जो है ना आपसे वो जुदा होने का सोचे ही ना, कुछ ऐसा आप कर देना चाहते हो, कुछ ऐसा आप उनको दिखा देना चाहते हो करके कि नहीं तुम मेरे हो और मेरे लिए ही बने हो, ठीक है। सो यहाँ पे मुझे कुछ लोगों का ऐसा दिख रहा है कि आप अपने पार्टनर को जो है ना एकदम से अपना बना चुके हो और अपना जिस तरीके से आपने बनाया है या जिस तरीके से आपने इनको विजुअलाइज़ किया है काफ़ी अलग है, काफ़ी ज़्यादा अलग है। सो ये एनर्जी दिखाई दे रही है मुझे। सो चलिए देखते हैं कार्ड्स की एनर्जी क्या बताती है आपके पार्टनर के एक्शन के बारे में। ये पर्सन क्या सोच रहे हैं एक्शन को लेकर के, गाइड करें एंजल्स। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर क्या सोच रहे हैं एक्शन को लेकर के। डेविल की एनर्जी है। ओके, सो फर्स्ट कार्ड डेविल का कार्ड आया है, देखते हैं। और knight of pentacles, ten of cups, three of wands, seven of swords, eight of wands, the hermit. Okay, बॉटम ऑफ the deck है एस ऑफ कप्स का card, bottom of the deck, ठीक है, एस ऑफ कप्स का कार्ड। एक बेहद खूबसूरत सी शुरुआत मुझे यहाँ पे नेक्स्ट एक्शन में दिख रहा है आपके पार्टनर की हायर एनर्जी, जिसके अनुसार से मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर के अंदर एक बहुत बुरी आदत है। क्या आदत है वो? ज़िद्दी है बहुत ज़्यादा, और अपनी ज़िद्दी में, अपने ज़िद्दीपन में ये आपकी फीलिंग्स, आपके इमोशंस को नहीं समझ पाते हैं। ज़बरदस्ती सेक्सुअल रिलेशनशिप भी बनाना आपके पार्टनर की एनर्जी है। आपके पार्टनर ने आपका ट्रस्ट तोड़ा है, मुझे ये भी फील हो रहा है जैसे कि आपके पार्टनर ने ना किसी के साथ फिजिकल रिलेशन बनाया है, आपके रहते हुए या नहीं रहते, आपके पार्टनर ने किसी के साथ फिजिकल रिलेशन बनाया है जिसको आप जानते हो, ऐसा जो है ना मुझे कार्ड्स बता रहे हैं, और इसीलिए आप दोनों के बीच में दूरियां आई हैं। एक तो इनका ईगो भी है और दूसरा इनका झूठ बोलना भी है। आपके पार्टनर आपसे दूर चले गए हैं, लेकिन लेकिन ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर को भी आपके ऊपर ट्रस्ट अभी फ़िलहाल नहीं है। एक्शन लेने के मामले में देखा जाए तो, कमिटमेंट की बात करी जाए तो आपके पार्टनर को भी लगता है कि मेरा पार्टनर भी कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होगा, कोई थर्ड पार्टी ज़रूर होगी उसकी लाइफ में या होगा उसकी लाइफ में, क्योंकि ये पर्सन खुद ही गेम खेलते हैं, खुद ही गेमर हैं, माइंड गेम खेलते हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर इन और आउट, इन और आउट करते हैं। क्यों करते हैं? जब आपने पता लगाया था तब तब इस पर्सन की सच्चाई पता चली थी कि अरे यार ये तो किसी और के साथ इन्वॉल्व है और वो भी सेक्सुअली, फिजिकली। सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे लोग यहाँ पे तकलीफ़ में हैं, बहुत सारे लोग यहाँ पे पेन में हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको धोखे मिले हैं, बहुत बड़ा धोखा। ऐसा धोखा आपने सोचा नहीं होगा, ऐसा धोखा आपको मिला, ऐसा धोखा जिसको कभी किसी ने विजुअलाइज नहीं किया होगा, ऐसा धोखा मिला। यहाँ पे दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर आपको धोखा दे के चले गए। आप यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हो, एकदम निडरता के साथ इंतज़ार कर रहे हो कि कभी तो उसे रियलाइज़ होगा तब वो मेरी लाइफ में आएगा, कभी उसे रियलाइज़ होगा तब वो मेरी लाइफ में आएगा। आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, उनके ऊपर डाउट कर रहे हो, वो आपके ऊपर डाउट कर रहे हैं। और यहाँ पे वही है, फैमिली बनानी है अभी भी आपको, इस पर्सन के साथ फैमिली बनानी है, अभी भी फैमिली बनानी है, फैमिली चाहिए आपको, फैमिली किसी भी कीमत पे चाहिए आपको। आपको है कि आपका पार्टनर आपके साथ आना चाहिए, ठीक है, आपका पार्टनर आपके साथ आना चाहिए।
आपके पार्टनर का एक्शन आपको देखने को मिलेगा, बट टाइम लगेगा, थ्री मंथ लगेंगे अभी आपको। आपके पार्टनर को आपके करीब आने में थ्री मंथ्स लगेंगे। ऐसा दिख रहा है मुझे कि आपके पार्टनर बहुत ही धीमी गति से आएंगे आपके करीब, बहुत ही धीमी गति से, धीरे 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 चीज़ों को करते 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 कहीं हद तक आप तक पहुंचेंगे। इस पर्सन को टाइम लगेगा अभी। खैर, बात करने के लिए बात करेंगे ये पर्सन, फिजिकली मिलने की बात करें तो टाइम लगेगा। ये पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं within eight seven to eight days जो है ना आप दोनों की बातें होने लगेंगी। सात से आठ दिनों में आप दोनों की बातें होने लगेंगी। और हो सकता है थोड़ा सा, थोड़ी सी बातें हो, छोटी मोटी कोई बातें हो जाए, किसी टॉपिक पे बातें हो जाए, लेकिन बातें होंगी। आपके पार्टनर अपने आप चलते हुए, अपने आप चलते हुए आपके तरफ आते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप उनके तरफ जाते हुए नज़र नहीं आ रहे हो, लेकिन वो आपके तरफ आते हुए ज़रूर दिखाई दे रहे हैं मुझे। यस, मुझे ऐसा फील होता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में सब कुछ सही हो सकता है, सब कुछ बेहतर हो सकता है, बस ट्रस्ट का प्रॉब्लम है, ट्रस्ट का प्रॉब्लम है यहाँ पे। ठीक है, मुझे लगता है आपको एडवाइस देनी चाहिए अभी, है ना। एडवाइस की ज़रूरत लग रही है मुझे, क्योंकि आपको लग रहा है कि क्या करना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए, अब इस पर्सन के साथ आगे बढ़ना चाहिए, मूव ऑन कर जाना चाहिए जब ये पर्सन ऐसा है तो। तो चलिए देखते हैं क्या है एडवाइस। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, मुझे एडवाइस दीजिए, मेरे व्यूवर्स के लिए एडवाइस दीजिए, मुझे गाइड करें एंजल्स। क्या करना चाहिए मेरे व्यूवर्स को अपने पार्टनर के साथ? उनका वेट करना चाहिए, मूव ऑन करना चाहिए, क्या करना चाहिए? गाइड करें एंजल्स। हम्म, सच को देखो, ठीक है, सच को देखो, ट्रस्ट। ओके, पहले मैं कार्ड निकाल लेती हूँ, उसके बाद आपसे बात करती हूँ। ओके, ठीक है, आप लोगों के बीच में ट्रस्ट इश्यूज है ना, है ना, ट्रस्ट इश्यूज है, अबंडेंस का कार्ड है। ओके, बहुत ही अच्छा कार्ड आया है। सो, आप दोनों के बीच में ट्रस्ट इश्यूज भी हैं, आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स भी हैं, और मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि जैसे कि आपको सिचुएशंस के अनुसार से, मैटर को अनुसार से अपने आप को, अपना डिसीजन अपने हाथ में लेना चाहिए। ठीक है, मैं देख पा रही हूँ कि आपकी जो डिज़ायर्स हैं वो कंप्लीट होंगे, फुलफिल होंगे, जो भी आपके सपने हैं वो पूरे होंगे, लेकिन पूरे कॉन्फिडेंट रहोगे तब, पूरी तरीके से कॉन्फिडेंस लेवल आएगा तब। जस्ट अ मिनट, ओके, सो कैंडल वहाँ पे जल करके और टेबल पे गिर गया है, सो इसलिए मुझे वीडियो बंद करना पड़ा। Just a minute. सो यहाँ पे मुझे ये फील हो रहा है कि आपको जो है ना अभी शांत रहना चाहिए, आपको डिवाइन के ऊपर ट्रस्ट रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे ट्रस्ट का ही कार्ड है। डिवाइन के ऊपर ट्रस्ट रखना चाहिए, आपकी किस्मत में जो होगा वो आपको मिलेगा। आपको बस ये ट्रस्ट रखना है कि आपकी किस्मत में जो होगा ना वो आपको मिलेगा, ठीक है। किसी के बुरा चाहने से कुछ बुरा नहीं होता है और किसी के अच्छा चाहने से किसी का अच्छा नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या करना होगा, आपको ट्रस्ट रखना होगा ईश्वर के ऊपर। क्यों? क्योंकि आपने किसी का नहीं बिगाड़ा है तो आपका कभी कोई नहीं बिगाड़ सकता, है ना। तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपको जो है ना क्लियर बात करना होगा अपने पार्टनर से, क्योंकि यहाँ पे कार्ड बता रहा है कि आपको जो भी बातें करनी है अपने पार्टनर से काफ़ी क्लियर वे में बातें करो, ठीक है। काफ़ी क्लियर वे में बातें करो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि थोड़ी सी बातें हो और अपने मन में रख लो बातें, वो नहीं होना चाहिए। काफ़ी क्लियर कट में बातें करनी होंगी आपको अपने पार्टनर से, तब जाके आपका रिलेशनशिप कहीं हद तक सुधरेगा, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। सो, अगर आप मुझसे पर्सनल tarot रीडिंग लेना चाहते हैं, candle wax reading लेना चाहते हैं, candle wax reading मैं ज़्यादातर कॉल पे करती हूँ, तो आप उसके लिए बुकिंग करवा सकते हैं candle wax reading के लिए, ठीक है। और tarot रीडिंग लेना चाहते हैं तो tarot रीडिंग की भी बुकिंग करवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया गया है, आप वहां से कांटेक्ट कर सकते हैं मुझसे। चलिए फिर मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.